कक्षा पाँच, पाठ पाँच, GHAMAND. बच्चों, यह कहानी सीप में रहने वाले कीड़े की है जो MOTI बनाता है। अब इस कहानी को हम विस्तार से पढ़ेंगे। आप लोग अपनी पाठ्य पुस्तक में देखेंगे। चमकदार और कीमती सफेद रंग का MOTI तो आपने देखा ही होगा। असली और सच्चे MOTI की कीमत हजारों तक पहुंचती है। यह MOTI सीप में से निकलता है। सीप समुद्र में होती है। बच्चों, MOTI जो है, जो असली MOTI जो है, वो सीप में से निकलता है और ये सीप जो है वो समुद्र की गहराई में होता है, इसलिए यह MOTI जो है वो बहुत कीमती होता है, जो असली MOTI होता है। सीप में रहने वाला कीड़ा यह कीमती MOTI बनाता है। यह कहानी वास्तव में उसी सीप में रहने वाले कीड़े की है। इस कीड़े को खुद पर बड़ा GHAMAND था। कीड़ा जो है उसको अपने आप पर बहुत GHAMAND था, बहुत ज्यादा नाज था। वह समझता था कि उससे ज्यादा काम का कीड़ा संसार में कोई दूसरा नहीं है। रेशम का कीड़ा भी बड़े काम का होता है, मगर रेशम MOTI जैसा कीमती तो होता नहीं। इसीलिए सीप वाले कीड़े को अपने आप पर बड़ा नाज था और हमेशा ही उसे इस बात का GHAMAND रहता था। सीप वाले कीड़े को यह GHAMAND रहता था कि वह बहुत बहुत ज्यादा कीमती है, इसलिए उसको अपने ऊपर ज्यादा GHAMAND था। वो सोचता था कि संसार में और भी कीड़े हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण जो है, सबसे कीमती जो है, सबसे ज्यादा जरूरत का कीड़ा जो है, वो सिर्फ वही है। एक दिन की बात है कि समुद्र में जबरदस्त ज्वार भाटा आया, लहरों में हलचल मच गई। सीप वाला कीड़ा अपनी चमकीली और रंग बिरंगी सीप के अंदर बंद रहकर समुद्र की गहराई में रहना पसंद करता था। वह इतना घमंडी था कि पानी के ऊपर आना भी अपना अपमान समझता था, मगर ज्वार भाटे ने उसे जबरदस्ती सतह की तरफ उछाल दिया। बच्चों, एक दिन समुद्र में तूफान सा आया और लहरें तेज हो गई और उस समय क्या हुआ कि समुद्र की गहराई से जो सीप वाला कीड़ा था वह ऊपर आ गया, समुद्र की सतह पर आ गया और सतह पर आकर उसने अपनी चमकीली सीप की डिबिया के किवाड़ खोलकर ऊपर की इस दुनिया में झांका। समुद्र का जो कीड़ा था, यानी सीप वाला जो कीड़ा था, वह बाहर आना पसंद नहीं करता था। वह समुद्र की गहराई में ही रहना पसंद करता था। किंतु एक दिन जब समुद्र में ज्वार भाटा आया, लहर तेज हो गई, तब वह समुद्र की सतह पर आ गया। और जब वह सतह पर आ गया तो चाहकर भी वह समुद्र में नहीं जा सकता था। और वह अपनी डिबिया के अंदर से ही अपनी डिबिया को खोल कर देखता है। किवाड़ खोल कर देखना मतलब दरवाजा खोलकर। वह देखता है कि दुनिया कैसी है। अभी वह झांक ही रहा था कि समुद्र की एक ऊंची लहर ने उसे उठाकर रेत पर फेंक दिया। अब तो कीड़ा बहुत घबराया। खुद चलकर वह दोबारा पानी में नहीं जा सकता था, मगर समुद्र की लहरें उसे बार बार आकर छूती थीं। उसे बड़ा क्रोध आ रहा था। उसे क्यों क्रोध आ रहा था? क्योंकि वह समुद्र की गहराई में रहना पसंद करता था और समुद्र की लहरें उसे बार बार छू तो रही थी, लेकिन कोई भी लहर इतनी तेज नहीं थी कि उसे अपने साथ बहाकर समुद्र में ले जाती, जिससे वह प्रसन्न हो जाता। इसलिए उसे समुद्र की लहरों पर क्रोध आ रहा था। समुद्र के किनारे उगे हुए पेड़ पर एक कौवा बहुत देर से उसकी बेबसी, बेबसी का अर्थ क्या होता है? मजबूरी को देख रहा था और वह उसके पास जाकर उसको ठोकता है और बोलता है, इसके अंदर कोई है? अगर है तो दरवाजा खोलो। अब सीप वाला कीड़ा, क्योंकि वह बहुत ज्यादा घमंडी था, तो वह जवाब देता है, कौन शैतान हमें परेशान कर रहा है? यानी कौवे को वह क्या कह देता है? वह कौवे को शैतान कह देता है, यानी दुष्ट। ठीक है। घमंडी कीड़े के ने अंदर से चिल्लाकर पूछा। अब कौवा जो है वो जवाब देता है, मैं शैतान नहीं हूँ, दरवाजा खोलकर बाहर तो आओ। सियाना कौवा बोल बोला, क्यों आऊं बाहर? दरवाजा खोलकर बाहर तो आओ, कौवा बोला। वाले कीड़े से कौवा बोलता है कि मैं कोई शैतान नहीं हूँ, मैं कोई दुष्ट नहीं हूँ, तुम बाहर आके देखो तो। अब सीप वाला कीड़ा बोलता है, मैं क्यों आऊँ बाहर, मुझे क्या जरूरत है बाहर आने की। ठीक है, जरा बातें करेंगे और क्या। अब कौवा जो है वो उससे बात करना चाहता है, सीप वाले कीड़े को। कौवा बहुत अथक प्रयास करता है कि सीप वाला कीड़ा जो है वो सीप से बाहर निकल जाए, क्योंकि वह सीप जो है वो बहुत कड़ा होता है ऊपर से, इसलिए वह कौवा उस कीड़े को पकड़ नहीं पा रहा था, नुकसान नहीं पहुंचा पा रहा था। और सीप वाला कीड़ा जो है वो उसके अंदर बैठा हुआ था, वह बाहर नहीं आना चाह रहा था। बच्चों, यह कहानी अब हम यहीं तक पढ़ेंगे और इसमें के कुछ कठिन शब्द हैं जिसको हम देखेंगे।
कठिन शब्द जबरदस्त, कीमती, किवाड़, बावजूद, क्रोध, शैतान। बच्चों, कुछ शब्दार्थ हैं। हलचल, हलचल का अर्थ होता है शोरगुल या हड़कंप। किवाड़, किवाड़ मतलब दरवाजा, कपाट, पट। क्रोध, क्रोध का अर्थ होता है गुस्सा। बच्चों, कठिन शब्द को आप अपने कॉपी में तीन तीन बार लिखेंगे।